परिचय हमारे स्कूल के बैग में बहुत सा समान जैसे की किताबें, पुस्तकें, पैन, पैंसिलें आधी होता है. ये सभी हमारे बैग में रखे जाते हैं तथा विभिन कारियों में प्रयोग किये जाते हैं. इसी प्रकार एक कोशिका भी अनेक कोशिका अंगकों से मिलकर बनी होती है, जो की विभिन कारियों को संपन्न अर्थात पूरा करती है. उद्देश्य इस पाट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. कोशिका अंगकों के बारे में जानना. अंतर द्रवेई जालिका की संदचना तथा कारियों का वर्लन करना. गौलजी उपकरण की संदचना तथा कारियों का वर्लन करना. लाइसोसोम की संदचना तथा कारियों का वर्लन करना. माइटोकॉंड्रिया की संदचना तथा कारियों का वर्लन करना. प्लैस्टिट यानि लवक की सनचना तथा कारियों का वर्लन करना रस्धानियों की सनचना तथा कारियों का वर्लन करना कोशिका अंगोकों का परिचाए कोशिका अंगक जैसे की माईटोकॉंड्रिया, अंतरद्रवी, जालिका, रस्धानी आधी कोशिका के घटक होते हैं, जो की विशिस्ट कारियों को संपन्न करते हैं एक कोशिका के अंदर विभिन कोशिका अंगक होते हैं, जो की विशिस्ट कारियों को संपन करते हैं. ये जिल्ली से घिरे हुए होते हैं. प्रतेक प्रकार की कोशिका जैसे की एक कोशिक अथवा बहु कोशिक पादप अथवा जंदु कोशिका विभिन प्रकार के गौलजी उपकरण, लाइसोसोम, माइटोकॉंड्रिया, प्लैस्टिट यानि लवक तथा रस्थानी आदी इन कोशिका अंगकों के कुछ उधारण हैं। आओ अब इनकी सरचन तथा कारियों के बारे में विस्तार से जानते हैं। अंतर द्रवेई जालिका अंतर द्रवेई जालिका जिली युक्त नालिकाओं तथा शीट का एक बहुत बड़ा दंत्र है। इसमें लंबी नालिकाओं अथवा गोल थैलों जैसी संदचनाएं पाई जाती हैं, जिन्हें पुटिकाएं कहते हैं। राइबोसोम की उपस्तिती के आधार पर अंतर द्रवेई जालिका दू प्रकार की होती है। खुरदरी अंतर द्रवेई जालिका अर्थात RER तथा चिक्री अंतर द्रवेई जालिका यानि SER। इलेक्ट्रोन सुक्ष्म दर्शी से देखने पर खुरदरी अंतर द्रवेई जालिका यानि RER की सतह खुरदरी दिखाई पड़ती है। क्योंकि इसकी सतह पर राइबोसोम लगे होते हैं। राइबोसोम पर प्रोटीन संशलेशित होता है। इसलिए खुरदरी अंतरद्रवेई जालिका यानि RER प्रोटीन संशलेशन तथा कोशिका के अंदर इनके परिवहन में भी लाबदायक होती है। चिकनी अंतरद्रवेई जालिका यानि SER की सतह पर कोई भी राइबोसोम नहीं पाया जाता है। SER वसा अथवा लिपिड अड़ूं के निर्माण में सहयता करती हैं। जो की कोशिका कारियों के लिए महदपून होते हैं। कुछ प्रोटीन तथा वसा कोशिका जिल्ली को बनाने में सहयता करते हैं। इस प्रक्रिया को जिल्ली जीवात जनन कहते हैं। ये कशेरूकी के यकृत की कोशिकाओं में विश तथा दवा को निर्विशी करण करने में महतपून भूमी का निभाती है। गौल्जी उपकरण गौल्जी उपकरण की खोज सर्वप्रथम कैमिलो गौल्जी ने की थी। गौल्जी उपकरण जिल्ली युक्त पुटिका है, जो एक दूसरे के उपर समानांतर रूप से सजी रहती है, जिनहें कुंडिका कहते हैं। ये कुंडिकाएं अंतर द्रवेई जालिका की भित्तियों से जुड़ी होती हैं। ये पैक पदार्थों को कोशिका के अंदर और बाहर विभिन लक्षियों तक पहुँचाती है। इसके कारियों के अंतर गत पुठिका में पदार्थों का संचयन, रुपांदरन तथा बंद करना शामिल है। ये लाइसोसोम के निर्मान में भी भाग लेती है। लाइसोसोम एकल जिली युक्त थेले होते हैं, जिनमें की पाचनकारी एंजाइम पाए जाते हैं। इन एंजाइमों को जल अप घटिये एंजाइम कहते हैं। लाइसोसोम बाहरी पदार्थ के कोशिका अंगकों के तूटे फूटे भागों को पाचित करके कोशिका को साफ करते हैं। कोशिका के अंदर आने वाले बाहरी पदार्थ जैसे बैक्टीरिया, अथ्वा भोजन तथा पुराने अंगक लाइसोसोम में चले जाते हैं, जो उन्हें छोटे-छोटे टुकणों में तोड़ देते हैं। कोशिकी ये चयाब-चय में व्यवधान के कारण जब कोशिका चती ग्रस्त या मृत हो जाती है, तो लाइसोसोम फड़ जाते हैं और एंजाइम अपनी ही कोशिकाओं को पाजित कर देते हैं। इसलिए लाइसोसोम को कोशिका की आत्म घाती थैली भी कहते हैं। माइटो कॉंड्रिया कोशिका का बिजली घर है। क्योंकि कोशिका के लिए आवश्यक विभिन रासायनिक क्रियाओं को करने के लिए माइटो कॉंड्रिया ATP यानि एडिनोसीन ट्राइफासफेट के रूप में उर्जा प्रदान करते हैं। ATP को कोशिका की उर्जा मुद्रा के रूप में जाना जाता है। माइटो कॉंड्रिया में दोरी जिल्ली होती है। बाहरी जिल्ली छिद्रित होती है। भीतरी जिल्ली में बहुत ज्यादा वलय होते हैं। इन वलियों को क्रिस्टी कहते हैं। लवक लवक यानी प्लेस्टिड केवल पादब कोशिकाओं में इस्तित होते हैं जन्तों कोशिकाओं में ये नहीं पाए जाते हैं लवक यानी प्लेस्टिड बाहे रचना में माइटो कॉंट्रिया की तरह होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, क्रोमोप्लास्ट यानि रंगीन प्लैस्टिड तथा लिूकोप्लास्ट यानि श्वेट तथा रंगीन प्लैस्टिड होते हैं, जो की फूलों तथा फलों को विभिन रंग प्रदान करते हैं. लूकोप्लास्ट रंगहीन प्लैस्टिट होते हैं. इसमें स्टार्च, टेल तथा प्रोटीन जैसे पदार्थ संचित होते हैं. क्लोरोफिल युक्त प्लैस्टिट को क्लोरोप्लास्ट कहते हैं. ये पौधों में प्रकाश संचलेशन के लिए आवशक होते हैं. रस्धानिया पादब कोशिका के आयतन का 50% से 90% तक होता है। पादब कोशिकाओं में रस्धानिया कोशिका द्रव्वे से भरी रहती हैं और ये कोशिकाओं को स्भिती तथा कठोरता प्रदान करती हैं। पौधों के लिए आवश्यक बहुत से पदार्थ रस्धानी में संचित होते ये अमीनो अमल, शरकरा, विभिन कार्बनिक अमल तथा कुछ प्रोटीन हैं। एक कोशिकाओं वाले जीवों जैसे अमीबा की खाद्दे रस्थानी में उनके द्वारा उपभोग में लाए गए खाद्दे पदार्थ होते हैं। कुछ एक कोशिक जीवों में विशिष्ट रस्थानिया, अतरिक्त जल तथा कुछ अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकाले में महतपूर्ण भुमिकाए निभाती हैं। विभन कारियों को संपन अर्थार्थ पूरा करते हैं। ये भित्ती से घिरे होते हैं। अंतर द्रवेई जालिका जिल्ली युक्त नालिकाओं तथा शीट का एक बहुत बड़ा तंत्र है। गौल जी उपकरण जिल्ली युक्त पुटिका है जो एक दूसरे के ऊपर समनांतर रूप से सजी रहती है। जिन्हें कुंडिकाई कहते हैं। ये बैक पदार्थों को कोशिका के अंदर और बाहर विभिन लक्षियों तक पहुँचाती है। माइटोकॉंड्रिया कोशिका का बिजली घर होता है। क्यूंकि कोशिका के लिए आवशक विभिन रासायनी क्रियाओं को करने के लिए माइटोकॉंड्रिया, ATP यानी एडिनोसिन, ट्राइफॉसफेट के रूप में उर्जा प्रदान करते हैं। लवक अर्थात, प्लैस्टिड केवल पादब कोशिकाओं में स्थित होते हैं। जन्तु कोशिकाओं में ये नहीं पाए जाते हैं। अनेक पादब कोशिकाओं में बड़े छिली योक्त अंगक लवक प्लैस्टिड पाए जाते हैं। जोकी दो प्रकार के होते हैं, क्रोमोप्लास्ट तथा लिउकोप्लास्ट। क्लोरोफिल योक्तु प्लेस्टिट को क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, तथा ये प्रकाश संशलेशन में सहायक होते हैं। लिउकोप्लास्ट का प्रात्मिक कार्रे संचयन करना है। अनेक पादप कोशिकाओं में एक बड़ी मध्य रस्थानी पाई जाती है, जो की कोशिकाओं को स्फीती तथा कठोरता प्रदान करती है.